चुनाओं से पहले ही इंडिया गडवन्धन बिखर चुका है तिक जिस्पी आदो की नराजगी ऐसी कि अब वो अकेले चुनाओं लरने को तयारी कर है नमस्कार्द इंडिया टॉप देख रहे हैं मैं हूँ आपके साथ बर्जो सिंग जारखन में होने वाले विधान सभाज चुनाओं को लेकर इंडिये के अंदर समती बन चुकी है कि कौन से पाटी कितने सीटों पर चुनाओं लड़ेगी आजसू, भारतिन्ता पाटी, नितीश कुमार की पाटी जेडियू और चिराग पास्वान की पाटी लोजपा रामविलास इन तमाम दलों के साथ भारतिन्ता पाटी चुनाओं लड़ेगी और सीटों का गनित सब कुछ अधिकारी तोर पर एलाइन कर दिया गया है लेकिन मामला पुड़ी तरीके से फच चुका है इंडिया गडबंधन, महा गडबंधन के अंदर तिजश्वी आदो सीट बटवारे से नराज हो गए हैं, हेमन सुरेन ने उन्हें सिधे तोर पर इग्नौर कर दिया मानो हेमन सुरेन भी चाहते हैं कि तिजश्वी आदो की जवरत उन्हें जारखन में नहीं है आपको याद होगा, चाहे वो तिजश्वी आदो का ब्यान हो, राहूल गांधी का ब्यान हो, हेमन सुरेन के ब्यान हो ये लोग नेंदर मोजी एकलाब इपक्स के एक जूट करने की कोशिस कर रहे थे लेकिन आपस में एक जूटता नहीं दिख रही है कारण पता है क्या है कारण है अपना-पना महत्व कांचा मन मुताबिक सीटे न मिलना और यही बड़ी बज़िया है कि तेश्प्री आदो भी जारखन में अकेले चुनाओ लड़ने की तयादी कर रहे है चुकि हमन सोरेन कॉंग्रेस के साथ मिलकर आपस में सीट बटवारा कर लिए सत्तर सीटों पर कॉंग्रेस और जेमेम चुनाओ लड़ेगी यह तय हो गया है बाकि जो 11 सीटे बट़ेगी चुकि क्यासी विधान सवा सीटे जारकन में 11 में से आरजेडी वाम दल के दो जो दल है बागपा माले उनको भेरजिस्ट करने है थीन दल और जारा है कि 4 से 5 सीट ही हेमान सोरेन किस भी हाल में राष्टी जनता दल ऑरजेडी वाले है इससे जाधा उनको नहीं मिलने वाल के लेकिन 13Ш वी आदो-दो तेश्पी आदो का मानना है कि नहीं हमारी पार्टी कम से कम पिछली बार साथ पर लड़े थी तीस बार 12 से 14 सीटों पर लड़ने चाहिए अब ज़ना सोचिए सीट बचा है 11 तो यह दावा है कि 12 सीट पर लड़ेंगे कल मनोजा का बयान आप लोग ने सुना मनोजा करें थे कि भाई दुख है मुझे इस बात का कि हमारे तमाम बढ़े नेता यहीं पर मौजुद है राची में तेश्पी आदो भी राची में है तमाम बढ़े नेता राची में है लेकिन उन लोगों से पूछा तक नहीं गया है हलाकि उसके बाद तेश्पी आदो को ल हैं जिसके धार पर एका जा रहा है कि जे में जार्खन मुक्ती मोर्चा हेमन सुरिंग की पार्टी 41 सीटों पर चुनाओ लड़ेगी माले को बगोदर निर्सा और राजधनवार या सिंधरी की सीट मिल सकती है CPI को एक सीट देने की की चर्चा है गडबंदन के अंदर RJD को चार से पांच सीट देने की चर्चा है RJD की एक विधायक है पिछली बार साथ सीटों पर आज़े ले थी गडबंदन के अंदर लेकिन इस बार RJD कह दिए कि भाई ने चर्चा भीड़िये कि जारखन में कोई यादो वोट बैंक नहीं है जिसके धार पर आप कहरें कि भाई यादो मेरा कोर वोट बैंक है हमको चाहिए ही चाहिए जारखन में मुसल्मान जो है वो कॉंग्रेस पार्टी और जेमिम को वोट करता है बिहार में सिमांचल को छोड दिया जाए या फिर सहाबाद को छोड़ दिया जाए तो इन छेत्रों में बाकी जो मगद का छेत्र है या फिर आप चले जाए गुपाल गन सिवान चपरा तो उन छेत्रों में आरजेडी को मुसल्मानों का वोट मिलते है आरजी का वोट बैंक एम और वाई है मुसलिम और तो ऐसे में अधार क्या है? उन्हीं अधार पर आपको सीर्थ दिया जाएगा। एक जूट विपक्ष को एक जूट करने वाले नेता दुरंधर आपस में एक जूट नहीं हो रहे जारखन में यह तस्विर दिख रही है और सब के पिछे कालन क्या है एक जूट होने का मतलब क्या था कि भाई हमारी महत्व कांचा है हम सत्ता में हम सरकार में हमारी तने विद कोई जंता की लड़ाई नहीं है लड़ाई सीट की है यहां पर यहीं बड़ी बजहें कि जारखन में गड़बंदन के अंदर फूट देखनेयों को मिल रही है बारती इंतपाते भी कर रही है कि बाई यह तो चुनाओं से पहले यह विखर गए यह क्या बदलेंगे क्रामती क करेंगे यह तो चुनाओं से पहले ही आपस में भिखराव देखनेयों को मिल रहा है सीटी आरजडी को नहीं दी जा रही आरजडी नराज हो गई है तो तक्रीवन पांच घंटे तक होटल में रूट कर बैठे रहे लेकिन उन्हें मनाने वाला कोई नहीं था उन्हें मनाने कोई वहाँ पहुचा ही नहीं उम्मीद था कि अगर रूटेंगे तो कॉंग्रेस और जेमें हिमंत सोरेन की पार्टी के रेता आएंगे उन्हें मान मनोवल करेंगे और तब हम उनसे बातचीत करेंगे लेकिन ऐसा हुआ नहीं जिसके बाद देश्वियादों को भी जाना प कि हिसाब से चार-पांच सीटे नहीं बैठती है देखने वाली बात होगी क्या कुछ समिकरण बनता है क्या आर्जेटी मानती है या फिर आक लिए चुरॉल होती है बरहाल आपकी क्या रहा है आप मेरा को कमेंट बॉक पर रखिए अगर आप मेरे चैनल को यूटूब पर करें तो सब्स्राइब कर लिजे फेस्बूक पर देखनें तो पेज को लाइक और फॉलो कर लिए